हर्याणा के नू में आज यासिन डिग्री कोलीज में एक समभन सम्हारों रखा गया जिसमें ताकिर हुसेंद पोचे उन्होंने लोगों से मुलाकात कि वहीं काफी तयदात में हर्याणा सुवागत किया और उसी के बीच उन्होंने अपनी मांगों को लेकर जाकिर हुसेंद से अपनी बाते कहीं वहीं उन्होंने यह तक कहा कि काफी समय से एक दर्खास दी गई थी कि मोल्वी हैं उनकी जारी में इजाफा किया जाए उसी को लेकर उन्होंने विग्यापन भी जाकिर किया को दिया और मेवात में जो भी प्रोग्रेस हुई है या कहें जिस भी तरह की जो काबwnieं काग्जाथ जो रुक्षक हुए थे उनको पूरा करने की जो बात की जा रही है उसको लेकर जाकिर हुसेन का शुक्रियादा किया उसी के लेकर पूरे समारों में काफी सारे लोग पोचे उन्होंने पूरे एक सम्मेलन का अच्छे से अलोचन किया उसी के साथ मेवात में हो रहे आने वाले प्रोग्रेस को लेकर के भी बाते करीब प् आज उन्होंने यहां समान सोहरों में अर्शांदार स्वागत किया और जो उन्होंने हमारे येशस्वी मुख्यमंत्री आदर्णी श्री मनोरलाल जी का भारते जंता पायटे की सरकार का अधर्याना वबोड का जो शुक्रिया अदा किया है इसके लिए सही में वो इसके पात क्योंकि मानने मुख्यमंत्री मनोरलाल जी का अश्रिवाद से मैंने और हर्याना वबोड को सीओ आई एस मौमशाइन साहब ने मिलकर अफसरों के साथ हर्याना वबोड को एक नई दिशा दी है जिसमें हमारे एडुकेट जनरल माननी श्रीवल्देवराज महाजन जी का बह और बहुत अच्छी तरह प्रोग्रेस अब हो रही है और उसी की वज़े से मानने मनोरलाल जी के आश्रिवाद से हमने इमामों को और जो साहिता मस्धिदें हैं उनको ये बड़ोतरी दी है जो आग तक भी इस पूर देश में नहीं हुई थी इससे हम तमाम तन्जीम के अराकीन और अधदारान और तमाम आइमा बेहद खुश है उसी खुशी का इज़ार आज हमने चौस साब के इस्तिक्बाल करके यहां किया है मैं इन सब का शुकर गुशार हूँ और इससे आप खुशी की पूछ रहे हो आप ये पूछो के हिंदुस्तान में एक रिकोर्ड काइम हुआ है एक तारीख रकम हुई है जो आज से पहले हर हिंदुस्तान के किसी भी बोड में इस तरह की तारीख नहीं लिखी गई जिस त हिंदुस्तान के किसी भी बोड में नहीं है जो आपने हमारे हरियाना वकफ बोड के आईमा को बत्रा है हम इनके बहुत दिल की गहराईयों से शुकर गुशार है मेवास से कैमरमेन के साथ हनुसैनी इंडिया हेड